कि दो हजार बारा के इस हादसे ने सब को सोचने पर मजबूर किया बच्चे बुढ़े स्त्रीप पुरुष सभी ने जैसे कसम खाली कि ऐसा कोई हादसा फिर से हमारे देश में होगा ही ने कानून बदला कानून की रखवालों का नजरिया बदला पर क्या सच मुझ कुछ बदला दिल्ली में ऐसे हादसे होते रहे और दिल्ली में ही क्यों देश के कई राजियों में ऐसे हादसे हुए महिलाओं पर होने वाले अत्याचार कम नहीं हुए ऐसा क्यों हुआ क्यों नहीं सुलकती एक आग हमारे सीने में, क्यों नहीं जागती हमारी चेत्वा, ये जिम्मेदारी सिर्फ सरकार की ही नहीं, समाज की भी हमारी, ये केस एक याद ही, ताकि हम ये कभी न भूलें, कि अन्याय के खिलाफ आवाज उठाना, आज के वक्त की जरूरत है। लोग बहुत गुस्सा है, बहुती जाएदा गुस्सा, डेथ पनाल्टी की मांग कर रहे हैं, ट्राइल शुरू होने से पहले ही, जाएज है उनका गुस्सा, इतनी हैवानियत, इतनी आमानविया हर्कत की हैं उन्होंने, कि सोचके भी रॉंक्टे खड़े हो जाते हैं, सही का इसलिए आगे क्या करना है ये तै करने से पहले, हम ये देखना होगा कि आखिर ये हुआ क्यों, कैसे रोका नहीं जा सकता था इन्विस्टेकेशन पूरी हो चुकी है सर, छे आरोपिये, और इनमें से एक के नावालिक होने की संभावना है, उसके जाच अबे तक जा रही है, और सारे आरोपिये को चार्च श्रिट की कौपी दी गई है क्या आपके बचाओ के लिए कोई वाकील है आपके पस? आप वकील नियुक्त नहीं कर सकते तो ये कोर्ट आपको एक डिफेंस लॉयर देने का इंतिजाम करेगा ये फास्ट ट्रैक कोड आरोपियों के खिलाब चार्जे तैय करती है आईपीसी सक्षन 302 मॉर्डर आईपीसी सक्षन 365 गलत इरादे से किसी को बंदक बनाने के लिए अपरहन करना सेक्षन 395 डकैती सेक्षन 396 डकैती के साथ हत्या सेक्षन 412 डकैती द्वारा चुराई गई किसी की संपत्ति को अपने पास रखना सेक्षन 307 हत्या की कोशिश सेक्षन 376 सब सेक्षन 2G सामोहिक बलातकार सेक्षन 366 अपरहन करना या दबाव डालना सेक्षन 377 अननाचरल ओफेंसे सेक्षन 397 सेक्षन 201 जुर्म से जुड़े सबूतों को छिपाना या मिटाना और सेक्षन 34 कामन इंटेंशन ये कोट माइनर एक्षन के खिलाफ ये चार्जस ते करती है IPC सेक्षन 376 सब सेक्षन 2G गैंगरेप सेक्षन 365 किड्नैपिंग और अब्दक्टिंग विद इंटन सीक्रेटली अन्रॉंगफुली तो कंफाइन परसन सेक्षन 377 अननाचरल ओफेंसे Section 397 Robbery or Dacoity with Attempt to Cause Death or Grievous Hurt Section 396 Dacoity with Murder Section 412 Dishonestly Receiving Property Stolen in the Commission of Dacoity Section 302 Murder Section 307 Attempt to Murder Section 395 Dacoity Section 366 Kidnapping, Abducting or Inducing Women Section 201 Causing Disappearance of Evidence of Offence Section 34 Common Intention Pass-Track Court में आज इस केस की सुनवाई का पहला दिन है मैं आज सब को याद विला दू कि इस केस के पांचों आरोपियों की पेशी आज पास्ट्रेट पोर्ट में होगी और इस केस का छटा आरोपी जो कि एक नाबालिक है उसका केस जुविनाल कोर्ट में सुना जाएगा ना सिर्फ पीडिस सुहासी के माता पिता बलकि पूरा देश न्याय के इंध़ार कर रहा है अब देखना ये है कि क्या ये न्याय वाके न्याय होगा क्या ये सजा वाके ही सजा होगी और पैसला कितनी जल्द होगा क्या है दिल्ली की कड़क्ती सर्दी के बावजूद आज रुक नहीं रहा था आम नागरिकों और जुवा विध्यारतियों का बांध। सकते में आ गए थे लोग इस अपराद के बाद। जाहिर हो रहा था उनका घुस्सा प्रशासन की मिश्क्रियता पर। उसकी असम्मेदन शीलता पर। और दिन बादिन बिगड़ते कानून विवस्था पर। और यहां से कुछी दूर एक हस्पताल में 23 साल की एक लड़की हर सांस के साथ अपनी जिंदगी के लिए लड़ रही थी। पेशन्ट की कंडिशन में काफी इंप्रूव्मेंट दिखाई दे रही है पेंटी लिटर से निकाल लिया गया है अब वो खुद साथ से ले रही है और उसे लिक्विट्स भी अड्मिनिस्टर कराय जा रही है वक्त लगे का फॉर शूर बट शी विल फाइटर है और हम सब मिलकर उसके साथ फाइट कर रहे है डॉक्टर महरा क्या सुहासे के साथ कोई कम्यूकेशन हुई है जी हमारी बात हुई है उससे और हमने उसे बताया है कि पूरी इंडिया उसके साथ है और ये बात सुनकर उसे बहुत होसला मिला है जॉआसी, कुछ कहता है तुझे मेरे बच्ची? मा, मुझे ठीको नहें, मुझे ची नहें, मुझे ची नहें, मा आप लोग प्लीज हतिये, आप लोग धीरेच रखिये, आप लोग धीरेच रखिये तरह लगा ठीक है, इंजरीज है और लड़की की इंजरीज मेरे 30 एस के करियर में, मैंने ऐसी हैवानियत कभी नहीं देखी, डॉक्टराजी कोई ऐसा कर कैसे सकता है सर, दूसरी PCR भी उस बस को ट्रेस नहीं करता है मुझे लगता है वो इस इलाके से निकल चिकी यह सर, हमारा एक CCTV कैमेरा रोड की तरफ फेस करते है हमें एक बस की तलाश है, तकरीबन पहुने तस बजे गुजरी होगी हैं से आपकी CCTV फोटेज को स्कैन करना होगा बस बस तदा पीशे जाओ यही है सर, इफ यह दोंट माइड नहीं आप इस बस को क्यो ढूंड नहीं है फिलहाल मुझे इस फ्रेम का ग्रैप चाहिए, क्यक्क ओकी सर, पुलिस को तलाश थी एक बस की वो बस जिसमें ये बरबरता पून वहशियाना अपराद हुआ था वो बस जो 23 साल की सुहासी को इस गंभीर हालत में और उसके साथी निलेश को बुरी तरह से जखमी करके पीछे छोड़ गई थी अपरभवet तरह से बस तरह में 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 हुआ है… सुहाची… चाहची क्यू है 8 तरह सुहाची… सुहाची तरह सुहाची जब के उड़त accepting छूट! हर बहि को पहिए को ने को बहिसा! जो लाज पाड़ topic का पक सेंग, बोल को चूआ हो गाउजा है, है, है फशया शया शया को है, है, है कर दो! बहि कर दो मनि तटनी सूनित प्लम् neur观 टो प्लम टोचज बोल टो झ्लम टो बोल tactics बोल कर carr alguma थिर भुझे ले लियए बोल मेल अज़OTHER पापा, मैं मुवी देखने जारी किसके साथ जारी इसो आशी? निलेश के साथ पापा काँसी मुवी दीदी? लाइफ ओफ पाई अरे लेकिन लौटे की कब ममी में पिक्चे खतम होते ही सीधे घरा जाओंगी और खाना भी घरा की खाऊंगी सम्हाल कर जाना बिटे छी पापा, बाई किसके साथ जाओंगी किसके साथ जाओंगी पाई किसके साथ जाओंगी अरे मोहन भाईया, ठर्रा घटम रोगणा भी घटम अपने वेदें कंगाली चल रही है अज चाला जब से मनू शी तो आर था पता है पूरे दिन मेरे थेले फे एक फूरुट भी नी जपा अरे यार आज तु मे भी आला अब आप सब उस्ताद लोही कड़की कंगाली की बात करोगे तो मेरा क्या कोगा तो मेरा क्या होगा तेकता हूं कूछ देखो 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 सबका ली एंसाली महान भाया मललब कंजूसी की हद दोती है वह पाटी देरो छे लोगों और बोतल खरीद के लाव जदीग यह कोई बात हुग काई के पाटी? कौनसी पाटी? तुम लोग दारु ठीक ले रखा के मैं? महान भाया बैटो महान भाया यह तुमेहमेना सारी राज चली जाएगी जो दो-चार आने का नशा चड़ा है वह भी उतर जाएगा सोचो और दारु कहां से आएगी कोई जुगाड करो भाया बस मिदालो ना थोड़क कमाते हूं पर जम के वहते हैं हाँ उस्ताथ महान भाय टीक बोल रहे है दो द्वार का अपडाउन मारेंगे तो दो बोड़ल के बैसे तो यूँई निकल लाएंगे हाँ मैं भी एक औरत है और खुद को उतना ही असुरक्षित महसूस करती हूं जितना की आप अंधेरे में अकेले बाहर जाने में मुझे भी उतना ही डर लगता है जितना की आप क्योंकि अंधेरे में कहीं वो गित छुपे बैठे हैं जो शायद मुझे भी नोट सकते हैं मैं उनकी हसी सुन सकती हूं किसी औरत को सता कर उनके चहरे पर जो खुशी आती है न मैं उसे देख सकती हूं मुझे नफरत होती है इस माहौल से गुस्सा हता है आदो आदो असतर आदो मुझे नहीं पैडम को दुखती हूं बस बस मैंने मम्मी को बोला था घरा की खाना खाऊंगी मेरा हो गया चलो साड़े आट बज गया चलते है मैं तुम्हे कार छोड़ते हूँ अपने घर निकल जाऊँगा ठीक है यह लो भाई है ठीक है हुआ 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 पालम चलोगे भी है पालम चलोगे भी है सर आगे देख लो मुझे जाना नहीं अटर जन्ना बाढ़ जाना पालम चलोगे अए हुआ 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 कमाल यहारा चक्कर कह तो ही ओटो बाले जाने को तयारी नहीं सुनो निलिश हमए काम करते है मुलीट का तर चलते फिर वहां से बस ने लेते हैं राय करते है अरे भाया मुलीट का बस टन तक पर छोड़ दो यार वहां से बस ने ले ले ते मुलीट मुझे ओम मिला तोसही यह कि भी दवार दोरूद आख стор me अ मतलिका की अरम का इसिस के एक शब भुदगे आ कंः कि मैं गेचा आख शाम का वा०य ऐखा हे शैर कि त्वस son भी आख अख इंगी हुका जो देंगे उदी यह सिनगा कि अ आख यह घर आख यह मैंने विखनल जो डिंगा अ चल लाबाई 20 रुपया विश रुपय के लिए बस नपया तो पास परते है ना बढ़ियो पास परते तो पैदल क्यू ने चले गए और यह मोलबाव नहीं करना यह प्राइवेट बस है एक बस नियो सरकार के दामाद बंद कर सभारी करो समझे हम वीश लेते है वीश निकाल लेकिन मैं अरे वह भाई चुपचा बीस रुपय दे लॉंडे को लिखने में छोटा है लेकिन तुझे पता है ना छोटी चुरी की धार कितनी घतरनाग होती है अरे यह का करो मेरे पैसे बापस लाओ या तुम्दा गती है अरे लंग रोकिन आजाए जोलाद इरो बन रहा है क्या तू एक तो इतनी रात को सड़क पे अकेला निकलाया उपर दे बड़े-बड़े नोट दिखा रहा है बड़ा दिल्ली है यह दिल्ली चल बैट जा अब दो आरे कर दो दो जाए को टूटमा इकम पुला हुए यह मेरा मोबा बापक ग्र번 करता हूं है यह दो दिन की मैहनत की कमाई है यह आतمن ने गई आए अपर बन लोग से निकली गोली और जेब से निकली पैसे ही कभी वापस नहीं आते हैं सोचाथ तुने हम भाईयों के लिए कमाया है हाँ और हमें दारू पिला के ना कुन में कमाया है अरे मोहन भाईया राड़ी लोग नहीं देरा बोटल का इंतियाम तो हो गया चलो मिस्त्री साब उतर जाओ यही पर जो कपड़े निकालके नंगा दोडाएं के सड़क पर सरदी का मोसम में भी जाएगी चलो चलो अब है क्या हो गया कोई बूत बूत देख लिया क्या अभी एक बस बाले मेने हजार रुपय और मेना मोबाइल सब लूट लिये साब अभी अभी गई दर से पकड़ जीन उने साब बस जी कौंसी बस बे उनने तो कोई बस ना दिखा दे रही है अभी रखा क्या ने नी साब मैंने नहीं प्या उन्हीं लोगों ने पी रखा है छे लोग है बस में साब ड्राइबर भी प्या हुआ है साब पकल लीची ना भी जादे अधरा तेरा राकिस लाकिस दवाने साब क्या काम करें मिस्त्री हो साब इतनी रात काई कॉंसे मिस्त्री करता हुए साब काम खतम करने में देर हो गई मालिक से पैसा लेके बापस जा रहा था अपने गर वसंद भी आर महीं रहता हूं साब कि बस थी प्राइवेट बस थी कुछ सिखरी ट्रबल कुछ लिखा हो आता उसमें अब अब ता प्राइवेट बस में चढ़ा कियों तेरा अंदर कुछ गुछ गुसेड क्या फेक देते तो मिस्टरी बाभू, प्रावेट बस में कुछ भी हो सकता है, समझा? लेकिन, लेकिन साब देखिए, मैंनी ये डबल ड्यूटी करके पैसे कमाई, घर पे बहुत दिक्कत हो जाएगा, अब तो कुछ तो कीजिए ना, प्लीज भाई हम कुछ नहीं कर सकते क्या मतलब साब, क्या मतलब साब? देख भाई धवन, हम आजका स्थाने से हैं, तो एक काम कर, एक शुन्य शुन्य दबा, कंट्रोल रूम से तुझे सही थाने के बारे में बता देंगे, मैं आजा के रिपोर लिखा दीजे लेकिन साब, एक शुन्य शुन्य कैसे दबा हो मैं, मेरी पास पोन भी तो नहीं है, उन लोग ने चीन लिया ना साब अब आर अंदूग्री ना कर, दिल्ली सरकार ने जगे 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 पीसियो बूत खुला रखे, आम आजमी की सिवा के लिए यू दिल्ली है दिल्ली, तरह गाउं खेडा ना है, क्या समझा, चल निकल, लेकिन मेरे हजार उपए रूबाई, अरे भाड में गये तेरे हजार उपए, और तेरा दो टके का मुबाईल, हम यहां राजधानी की सुरक्षा के लिए तैनात है, अगर जंता का अक्रोश, सड पर ना उतराता, तो क्या प्रशासन कोई एक्षन लेता? प्रशासन का कोई प्रतिनिधी, अधिकारी, विपक्ष का कोई नेता, आया उनकी बात सुनने के लिए? In fact, आपकी political class के बहुत सारे नुमाइंदों ने इस मामले में insensitivity का भरपूर प्रदर्शन किया है इस जुर्म में भी और जब भी ऐसे case होते आएं कौन क्या वक्तविय दे रहा है यह उसका नेजी मामला है यह सरकार की press release नहीं है सर यह प्रशासन यह administration उन प्रदर्शन कारियों से मिलने को भी तयार नहीं है कैसे मिलेंगे? कोई delegation है उनका? कोई नेता? कोई minister? उनसे मिले भी इस भीड से तो कैसे मिले? किस से बात करें? इस इस फेसलेस क्राउट वैसे भी हम ऐसी कोई मिसाल नहीं रखना चाहते कि कल कोई उठकर बड़ी भीड जमा करके हमारे इंडिया गेट पर, हमारे राश्टरपती भवन पर, हमारे संसत पर कबज़ा जमाले और हमारे निताओं को, हमारे ministers को उनसे बातचीत करने के लिए जाना पड़े लोग तंत्र ऐसे नहीं चलता मेरे भाई तो कैसे चलता है, देश की राइधानी में एक बस खुले आम सडकों पर जर्म करते घूम रही थी एक आदमी को लूटा गया, वो आदमी पुलिस के पास जाता है और ये सब उस लड़की और उसके दोस्त के बस में चड़ने से पहले हुआ अगर पुलिस उसी वक्त कुछ करती, तो इस अपराद को होने से रोका जा सकता था एक आम आदमे की शिकायत तक दर्ज नहीं होती इसे क्या कहेंगे आग, देमोकरसी इस मामले में हमने एक जांच शुरू करती है देश के हर आम आदमी की तरह, सरकार भी इस घटना से बहुत दुखी है, बहुत चिंतिद, हमें इस मामले पर शांती और सेंयम से काम लेना चाहीए शांती और सैयम हमारी कानूनी प्रणाली, हमारा प्रशासन, हमारी सरकार ऐसे अपराधों से, बड़े आराम से, सैयम से और शांती से निपटती है लेकिन इस बार लोगों की सैंचीरता जवाब दे चुकी थी इस अपराध ने पूरे देश को हिला कर रख दिया था देश की राजधानी की सडकों पर चलती एक बस में जुर्म हो चुका था अरे मौन भाईया, पूरे आजा रहे हैं, पांच घंबे अराम से आएंगे आज तो हम सब दारू में गोत्ते लगाएंगे, गोत्ते अर्दें, अर्ज जिए तो होत्ते हैं, मौने ऑधा तो हिए खुदित वर जाए भाई द्वार का रे मालम हाँ जाओँ बाई गुल जाएंगे, आजाओ वेंजी पहेचा अए जाओ साथ बाटु एक टिकेट के वीस रुपे होंगे भायाजी अचोटो, वो जी रोजे लॉंडिया के टिकेट का क्या रहे थे वह भाई, क्या बत्तमीजी यही है? अबे इती रात को चिकनी को अकेले कुमारा है जान जला रहा है हमारी बत्तमीज नहीं है क्यों हाई यही हुआ अरे ड्राइवर, यह कैसे लोगो बस में बथाया आपने? बत्तमीजी कर रहे हमारे साथ आप गाड़ी रुको, मैं उत्रेंगे, आगे नहीं जाएंगे हम चलो अए गाड़ी दो तभी रुकेगी जब डीजल कदमोंगा अच्छा अच्छा तभी रुकेगी, तो मैर कुवाता हूँ पिर लगाता हुपलेस कुपन, पुरको तुम तुटू है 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 मेडम अपका बॉर्फाइंड है? शुट आप है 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 कड़कती ठंड में, Suhaasi और Nilesh बुरी तरह से खायल हमारे देश की राजधानी की सलक पर पड़े थी गुजरती कई गाडियों ने निलेश की चीखें सुनी गुजरती हर नजर ने दोनों को देख कर भी अंदेखा कर दिया लेटेस्ट अप वाले कीमती स्मार्ट मोबाइल फोन में से पुलिस या एंबिलेंस को एक भी फोन नहीं गया 2012 में गांधी जी के तीन बंदर एक नया मंत्र पेश कर रहे थे अन्याय मत् सुनो अन्याय मत् देखो और उसके बारे में अपना मूँ बंद रखो ये तीन बंदर सिर्फ पॉलिटीशिन्स पुलिस हॉस्पिटल एड्मिनिस्ट्रेशन और इस्टैबलिश्मेंट में नहीं बलकि आपके और हमारे जैसे लोगों के अंदर भी बसते हैं हम करुणा से गदगद तो हो उटते हैं लेकिन खुद नहीं उटते हैं इंसानियत का कर्ज नहीं अदा करते हैं नागरिक होने का फर्ज नहीं अदा करते हैं सहानुभूती की वो शमा, वो कैंडल, वो मोमबत्ती एन वक्त पर बुच गई जब उसकी सबसे ज़्यादा जरूवत थी पर आखिरकार बेरुखी के इस शर्वना कंदकार में एक चिंगारी चमकी कुछ इंसान, इंसानों की तरह पेशान क्या हुआ? याश याश क्या हो भाई? साथ साथ याश याश अरे भाई, कुछ तो बोल क्या अकिन हुआ क्या है? अनव तू पीसे अरले किया, जो उनने क्राउस की थी मैंबुलेंस को फोन करता हूँ याश चाहलत कर दी मैंबुलेंस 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 विलेजे पिलाज соврем, विलेऑ लिलाज। वटले लिलाज। प्लाजी टो मेरी टॉ से वाद एफ! और नगींगार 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 सिर्ण पर नगींगार कर दो, खर दो खर अज़ आज़ वाँ जो हाजी PCI-SOLAR reporting, sir मैपालपूल फ्राइबर के पास एक लड़का लड़की ब्योश मिलने है लड़के में थोड़ा होश बाकी है लड़की के हालत बहुत खराब है, sir ओबर न आउट सर लड़का शायद स्टेटमेंट दे पाएगा थोड़ा होश है भी के रहा होसे और लड़की को बस से फेका गया है कहा ले गए होने लिंप्स में मुल्टिपल फ्रेक्च्छर्स और हेड इंजिरी जैंसर बेसिक सुचर्स कर दी है बहुत बुरी कंडिशन है, sir पुलिस केसे? रेप केसे लेकिन मैंने इतना हारेबल रेप मैंने आश तक नहीं Sir यह रेप नहीं है यह मैडनिस है बोड़ी का कोई भी ऐसा पाट नहीं है जहां पर अटेक नहीं हुआ हूआ और सर्शी इस वाट्टर स्मिधी Sir इसकी एक्सटर्नल बोड़ी के साथ साथ इसकी इंटर्नल बोड़ी पर भी अटाक हुआ है और वो भी पुरी तरह डबल डोस मौफिन दिया है आइसा एफ यह दो लोग थैं जिन्होंने पहले देखा और बाद में हमें इंट। अधिन दोड़का यह लड़की कुछ बोले तुमसे सर अधिन थवड़े होंगे था उसका नाम निलेश है। उसका नाम सुहासी बतायास औ को दोनों उसी बस में ते छे लोगों ने उन पर हम्ला किया सर। कौंची बस्ती है? प्राइवेट बस्ती सर। लड़का बतारा था उसके शेक्री ट्रेवल्स लिखावा है हमारी बूसरी PCI टीम उसको फोलो करी है सर। और फोर्च लगादो इसे ढूलें सर। नर्स नर्स, सौहासी कासी है? वो ठीक है वो दूसरे इसी ले यह थीक है अप्री जापके जहाप लेजिए वो ठीक है प्लीज अप्लीज आप्लेट जेगे ड्र्टर मुझे सौहासी से मिलना हो कैसी है? देखे आप उसे मिल पाएंगे लेकिन अभी नहीं आपके तबीट ठीक नहीं है कई फ्लेक्शर से आपको सच पता यह डॉक्टर वो ठीक तो है देखे सौहासी बिलकु ठीक है अपका नाम ड्रेक्षक यह सौहासी सौहासी तो मुझे सौनसकतियो निलेश कहा है? वो पगल के I.C.U. में हैं, बिल्कुल ठीक है, तुम्हारे मदर फादर को बता दिया है, अन्दवे है. मेरे साथ जो हो, प्लीद, मेरी फैमिली को मत बतायेगा, उन्हें आने से रोकिए, मुझे घर जाना है, मैं चली जाओंगी. क्या मैं अभी जा सकती हो? सौरी सौरासी, तुम अभी घर नहीं जा सकती, तुम्हें कुछ दिन यही रहना होगा, तुम बुरी तरह से गायल हो, प्लीज ट्राइट तुम्हारे साथ हैं, तुम्हारे साथ हैं. किसका फोने जी? सौरासी का है क्या? नहीं कोई और ही नमबर है, हालो? क्या हो अब? क्या हो जी? सौरासी ठीक तो है ना? हालो, हाँ, एद्वर्केट हरिश बोल रहा हूं? क्या हाँ? शाननी, शाननी, उठो! क्या हुआ जी? दिल्ली एस्पटाल से फोन आया था? अस्पटाल से? नेले स्टीक एंदर जी? उसका एक्सिडेंट हो गया, शाननी? हाँ! यह सब मेरे कारण हुआ है, सर. हमें बस नहीं लेनी चाहिए थी. बस के लिए कुछ भी नहीं कर सका. बचानी सका उसे. हम बहुत जल्दी उस बस को ट्रैक कर लेंगे, उसकी तस्वीर हैं हमारे पास. वो जही लोग थे. ट्राइवर, कंड़क्टर इंक्लूड़द. काफी शराप भी रखी थी उनोंने. उनोंने मेर सर पर सलीय से वार किया. सौासी को नहीं बचा सका सर. नहीं बचा सका उसे. मैं सौासी को सेफली घर पहुचाना चाहता था सर. बट तेगी. रहत के नौ बच गयती. आमें तब ही से उसकी चिंता होने लगी थी. कहकर गई थी. मा, मा मेरात को कर में अर चाहना कहंगी. मामATHAN लगा था सर, चलो ओ निलेश जी साथ में है. हम सब लोग उनको जानती हैं सर. वो लू दी थी की अच्छे दोस्ते है. यह सभ मेरी मेरे से कैसा थे क्यों? मेरे मेरे मैरे पच्ची के रसे क्यों? क्यों अरी मैं जिगे जए जब काम पर लगा दिल्ली के हमारे जितने भी खबरी हैं सबको काम पर लगा दो गुडगाओं और गाजियाबाद के भी हमें किसी भी सूरत में उबस धुड़नी है हराल में धुड़नी है नल्की के साथ गैंग रेप हुआ है जानवरे से बतर बी कि राकेश धवन नाम का मिस्त्री रिपोर्ट लिखाने आया है इस कांट से थोड़ी तेर पहले इसी बस में इनी छे लोगे ने उसे भी लूटा है उसके दिंदर की कमाई और मोबाइल सब कुछ छीन लिया कानून मजबूत होना चाहिए और सजा कठोर कुछ दोरा है नहीं है इस बात में लेकिन डेथ पेनल्टी ये तो किसी के भी फंडामेंटल राइट का वायलेशन है लेकिन मौत की सजा का डर क्या अप्राधियों को रोपने में कारगर साबित नहीं होगा जुर्म कानून या सजा के डर से रुकेगा या कानून विवस्ता को मजबूत बनाने से अगर आपकी कानून विवस्ता मजबूत है तो जुर्म अपने आपी लड़ खडाने लगेगा अगर उस राग पहला जुर्म हुआ उसी के बाद बस को रोग दिया जाता और कारवाई की जाती तो दुस जिन्हें इस कानून का पालन करना है, अगर उनमें ही बदलाव ना आया, तो इस सख्त कानून का मतलब क्या है? एक भी नहीं सुनी साफ, मेरी मदद तक नहीं की, और उपर से काहा कि एक शुनने-शुनने दबाकर पुलिस कंप्लेंट दर्ज करा हूँ, मैं कैसे करता साफ, उन लोग ने मुबाईल तो चीन लिया था छीक है, तुम अपनी कंप्लेंट ठीक से रिस्टर करवा दो, हम देखते हैं क्या कर सकते हैं जी साफ सर एक मेकानिक से ख़बर मिली है, सेखरी ट्रवल्स नॉइडा से उपरेट करती है इसके मानिक को तुरंद हाजिर करो, ये केस बहुत बड़ा बावाल खळा कर सकता है जो हुआ है वो नहीं होना चाहिए था, शायद रोका जा सकता है जो हुआ वो नहीं होना चाहिए था, और शायद रोका जा सकता था शायद उस रात भी जब ये वैशियाना जुर्म हुआ और तब तब भी जब जब ऐसे बरबरता पूर्ट जुर्म होते हैं, रोके जा सकते हैं शायद कानून पर बहस चड़ी, उंगलियां उठी, आरोप लगे, घुसा उफन कर सड़कों पर उतरने लगा ऐसा लगा कि दिसंबर दो हजार बारा में जो कुछ हुआ उसके बाद बहुत कुछ बदल जाएगा, शायद क्या वाकई कुछ बदला? कहने को हमारे देश में औरतों को हर तरह की आजादी है, हम कहीं भी, कभी भी जा सकते हैं, लेकिन क्या वाकई में है यह आज़ादी? आज तो नहीं है, लेकिन इस देश की नागरिक होने के नाते, मैं एक ऐसे वक्त की कलपना जरूर करती हूँ, जहां पे औरतों को कभी भ किसी भी तरह का डर ना हूँ किसे यही सिस्टम रहा है अभी के अभी, मोहन सिंग और उस बस को इहां हाजिर करो अचलो, मोहन सिंग को पता नहीं चलना चाहिए कि अमने उसे बुलाया है, अगर वह भाग तो सोच्छ तुमारी खैन नहीं है सिक्री, जी साब हां सिर्थ, मोहन कहा हो तुम मैं शोया हो सिर्थ, अच्छा एक शादि की पार्टी है, जाजियाबाद लेकर जाना, तुम अभी के भी बस लेकर यहां जाओ, तेखो पार्टी यही दर्वाजे पर है जल्दी आओ, तो आ है पह। आदे गंटे के टाम दो, पहुँ आओ, प बस लेकर आदे घंटे में यही आ रहा है साब, साब अब तो बता दी जी बात क्या है तुम्हारी बास स्कूल के बच्चों को ट्रांसपोर्ट करती है जी साब, कोई प्रॉबलम है परमिट है? जी है, जी है दिल्ली इलाके का पैसेंजर परमिट है पाइल देना सार, बीपी और पाल स्रेट कहीं के कहीं है प्लेटलेट काउंट कल से काफी ड्रॉप हुआ है 48,000 वकर अफ पर सजरी उसे अभी काभी योटी ले जाना होगा परमिशन आप परमिशन नहीं है जाना है, अपरमिशन नहीं है जब दोक्टर राएंगे तो प्लीज आप उनी से बात कर दीजे सच बताएंगे नर्स कुछ सीरिस तो नहीं है वो, उनका अपरेशन चल रहा है मुझे अभी मिला आप व कहा है? वह आप हज़ा जिए है? आप भज़ि ए एले एले एलेए बेटे जिए किया है? कwhy zod fuckin छो यूचल? इसी दौरान इस भयंकर जुर्म की खबर तेजी से फैल रही थी मुनिर कासर उठाया था दोनों को बाकी पाचों का है होगे गहीं? मैं नहीं आनता है हाथ में कहता था उसने में को हाथ पर काटा था नो ले मेंने कुझे थपन मारा है शिले एक और अब पोन महान सिंग पाकी के पाचों का है नहीं तो तेरे पांच टुक्ड़े होंगे बेच दिया था उनको अपने अपने घर बेच दिया था अभे थर्की उसालों ओए उट अड़ अड़ ऐच अटो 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 तेरे बाप के गाड़ी क्या? आई जापकरो पूरी एक भी निशान नहीं दिखना चाहिए ठुल्लों को समझें ना? सेफटी ये नहीं अपने पास रखरें तो बोलुन नहीं वेचिए मत बिलको लुस्ताँ तूपलों भी सेफटी के लिए अपने घर में याओ वहीं पड़े रहों अपनी दरब से नहीं साप सुथरा होगा ना? बढ़ी रह रहरा हो आपनी तरब सापस महीं सूताम अधर ब सभी अपने अपने घर चले ले से पांचो के अटरस बॉल राम दास कलोनी सर वीषीप मादम का पाले सब पांचो के नाम बता जहन मैम उस रेप केस में क्या प्रोडेस है वह बस अमारी रहासत में है मैम मेरे अक्यूस ड्राइवर महान सिंग पीछा बद करो और पांचो को पेश करो मामला गरमाता जा रहा है हॉस्पिटल के बाहर भीड़ बढ़ती जा रही है बस दो दुन की बाद है में सभी आरोपी लॉक अप में होगे मुझे एक दो घंटे भारी पड़ेंगे सिचुएशन को समझो यस मैं सर बाकी पांचो का पता चल गया है एक है मनोच सिंग इस मोहन का भाई वो भी ड्राइवर है फिर गोविन सिंग है बस में हेलपर का काम करता है हंसराज मलिक फल्फुरूट का ठेला चलाता है आरकेपुरम में पाचवा है रवी कौशिक एक जिम में काम करता है और छटा है छोटू उसका अब तक पता नहीं चल पाया है सर यह चोटू मोहन के अलावा बाकी सब से उस दिन शाम को भी पहली बार मिला था चोटू को छोड़के बाकी सब के अडर्स भी मिल गए मिली है कि गैंग रेप के बाद सुहासी को काफी मारा पीटा गया है कैंग रेप के बाद सुहासी पर इतनी हैवानियत के साथ आकरमर किया गया है कि हम शायद उसे डिस्क्लोज भी नहीं कर पाई लड़की की कंडिशन सुधरने में काफी टाइम लगे लेकिन आपको बता दूं लड़की फाइटर है बहुत ही कॉन्फिडेंटी दर्स से लड़ रही है और वो हमें ये कॉन्फिडेंस दे रही है कि वो बहुत जल्दी इस भेहंका रहस्ते को सर्वाइव कर जाएग मैं सच सच बताएगे तो अवाइवल की कितने चांसे है कंडिशन क्रिटिकल है क्यों डॉक्टर क्योंकि उस पच्ची के पूरे शरीर को काट काट कर चलनी कर दिया गया है उसके प्राइवेट पार्ट्स पुरी तरीके से डैमेजड है उसकी इंटस्टाइन डैमेजड है उसके एक रिप टूटी हुई है इतनी क्रिटिकल है फ्रेंड्स बैए आप सब लोगों से ही की रिक्वेस्ट करूँ है शालती रखे दुआ कीजिए कि सोहसी जल से जल ठीक हो जाए मैनोज को लाई है? वो तो सुभी घर से निकल गया है मैने कहन आप से मैं नहीं जानती कोई जिष्टेदार, कोई अड़ा, कुछ तो पता होगा आपको मैंने कहान आपसे मैं नहीं जानती एक जलो इस्पेक्टर साफ, मेरे बिट्टे असा नहीं कर सकता एसको अमद लेके जाहिए यह नहीं कर सकता तो तो ऐसा कहरी नहीं सकता रवी हाँ किल दो जाहा होती कलरात को क्या कांड किया तुने बोल ना वह ओलता क्यो नहीं क्या हुआ था बोलता क्यों नहीं तू लेके जल आख नहीं नहीं को ठसकता रवी pickles badly可以 अभड आप़िए माने कल इसवाँ पहा है गोविन सिंगर खोटु जा पर भाव कहीं से लोग हाँ सरया? साव, गोविन में नचोटू. रात को कमरे पही थे, गोविन के. सूब तक थे साफ्प. यज अभी कहा है, पतानी साफ्प? माहा का साम साफ्प. साफ, साफ, साफ्प! मुझी पता है, साफ्प! साफ्प! मैंने कल गाट के बाद इन नहीं देखा साफ नहीं यही जाब लही जाब लेखा लेखा, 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 लगाण गाण देखा लिया पूरी बसका साबून का पाने ज़ायओ लगता है बड़ी डिटेल क्लेंड पूछी है हमें कुछ लंबय वालों के स्टेट मिली हैं जोने विक्टिम के वालों से मैच करना होगा इस केस को सुलजाने में पुलिस ने जी जान लगा दी आम लोगों का क्रोध और आक्रोश दबाओ का काम कर रहा था ना सिर्फ दिल्ली में बलकी पूरे देश में प्रशासन के खिलाफ विरोध आंदोलन और कैंडलाइट विजल जारी थे लोगों के उबलते घुस्से ने प्रशासन को जगा दिया था साब इसमें मेरी कोई गलती नहीं है मुझे तो पता भी नहीं था कि कब वो पीट पीछे मेरी बस ले गया इतना बड़ा दोका दिया उसने मुझे परमिट तुमारे नाम पर है और चेक नहीं करते हैं कि बस किसले इस्तमाल हो रही है तुमारा ड्राइवर बस को नशे में चलाता है तुमें कोई फरक नहीं परता वो भी स्कूल के बच्चों का ड्राइवर साब मुझ पर यकीन कीजिए मैं सच कह रहा हूँ सर चुट बोल रही है इसकी बस का रिजिस्टेशन डील-41-SK-1906 पिछले दो साल में आट बर फाइन हुआ इसकी बस पर किस यह? बिना परमिट के सवारी भी धाथी ती इसकी बस आट बार फाइन लगने के बाजूद यह गयर कानूरी धंदा चल रहा था बिना परमिट के सवारियां उठागा सर वो तगड़ी घुज जाती होगी तेरी जेश तू भी अच्छा कासा कामाता होगा सर अब रहा हो सर ट्रांसपोर्ट को परेशन को रिपोर्ट भजोगी साले कि सारी बसे जप करे और लैसेंस भी कैंसिल करे नहीं सर सर आसामत कीजी मैं बाल बच्चे वला आदमी हूँ वो लड़की भी किसी की बच्ची है जो इस बग बहुत दर्स से गुज़र रही ताप रही उसकी जालत के लिए कही ना कही हम भी जिम्मेदार हैं और तू भी हिरासत मेलो इसे जाल सब्धरी बात तो सुनो सब्धरी बात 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 उस लड़की को इतनी पुरी तरह से पीटा सब्धरी यह से पंगलता है काफी दुएसर मेने इस बंदे को मैं कुबल करता हूँ जब में लड़की को नहीं मारा साहब लड़की को मोहन भायाने मारा सरीय से मारा साहब हाँ मारा लड़की को सरीय से मारा जही करता है तुझे पबलिक के हाले करता हूँ और पता दूं कि यह है उत्तरिम्ता हाँ तो कर दो ना साब आप मारो पब्लिक मारे यह सरकार फासी लगा दे कोई परक्पन नहीं पड़ता मेर कोब जो किया सु किया जी हूं या मरूं तेरा भाई मनोज काँ है कहा है मनोज अल्वा मैं राजयस्थान गया होगा जह उसका दिमाग घूंगता है ना अपने दूस के हाँ चला जाता है वह को विंदर छोटू मैं को इसकी माँ हूं क्या और दूज पीते बच्चे हैं क्या और सबका ठेका लेके रखाई क्या मैंने गया होंगे साले भाग गया होंगे डरपोक कहीं के हलो मिर्ज आप दिल्ली वजन भीयर थाने से प्याई तलवार बोल रहो क्या सेवा गर सकता हूं आपकी कर रातियां दिल्ली में गैंग रेफ हुआ है ख़रे की एक आरोपी आपके अलाके में चुका है अगर ऐसा हैं इस्पेक्टर तो उस साले की जो भी डिटेल से में बता दो दसीट लेंगे सर अलवार पुलिस ने मनोच सिंग को धर लिया है कौमिदर छोटू सर खब्रियों ने बताया है कि ये छोटू बदायू यूपी का रहने वाला है पांच साल पहले घर से बागा था पहले आनद विहार आइस बीटी में धक्का मार का काम करता था और इक गोविंद औरंगबाद बिहार को बिलॉंग करता है इसकी फैमिली वहीं है सस्राल भी औरंगबाद पुलिस को भी इतला दे दी है गुड़ मुझे हर घंटे फोल अप चाहिए दोनों स्टेशन्स पर प्रेशर बनाए रखो सर् छे थे चार हमारी कस्टडी में है बाकी दो का लोकेशन अडेंटिफाई हो गया चंदी गंटों में दे विल बी कॉड़ सर् जो हुआ है वो बहुत शर्मनाख है आनन और कुछ सीरियस लैप्सस भी हुए है तुमारे डेपार्टमेंट की तरफ से एग्रिट सर् डेमिज कंट्रोल की पूरी कोशिश कर रहे हैं पबलिक वाकई बहुत गुस्से में है situation out of hand हो गई तो सब कुछ out of hand हो जाएगा इस agitation को रोको out of hand नहीं होने देंगे सर जितनी जल्दी गुनगार पकड़े जाएं सब के लिए अच्छा है क्यों नहीं सिखाते माबाब अपने बेटों को अउरतों की इज़त कर जब तक माबाब अपने बेटों को यह सबक नहीं देंगे ना तब तक बेटों में बदलाब भी नहीं आएगा जब मसला हमारे घर की बहु बेटियों का होता है तो हम जाग जाते हैं लेकिन जब किसी और पे अत्याचार होता है ना तो हम देखकर भी चोप रहे जाते हैं अमें क्या करना कौनसी हमारी बहु बेटी की बात है क्यू नहीं जागते हम अपने अंगर क्यू नहीं बदलना चाहते हम अपने आपको सच कहने साब गोविन यहां आया ही नहीं दो साल हो गए उसका चेहरा तक देखा नहीं जब से शादी हुई है यहां आया ही नहीं उसकी घरवाले भी उसे छोड़ करके चली गए बहुत पीता था साब जलत धंदे करने लगा था पतनी काया उसकी हमने सुना था पंदरा दिन पहरे लवटी थी उसके पास उसके यागे आमे कुछ नहीं पता साब उसकी पतनी है यही औरंगाबाद में है ना हाँ साब जब तक हम गोविन को पकड़ नहीं लेते आप दोनों यही रहेंगे औरंगाबाद में साब, छोटू यहाँ परसो आया था फिर अचानक से गायब हो गया हाँ साब, पूरे पांच साल के बाद तो अपनी शकल दिखलाई है उसने इतना सा था तब ही घर छोड़ कर भाग गया था यूही चला गया बिना कुछ बताया हुए हाँ साब, ऐसा ही हो बदमास पांच साल पहले भी भागा था ना तो एक शब नहीं बोला, बस गायर हो गया बाद में पताचला साब चोरी की थी साले ने इस बर कहा मुकाला के ए उसने सामोही बलादकार कांड में शामिल है आपका छोटू अपका छोटू दिल्ली में जो बड़ा बलादकार कांड हुआ है उसमें शामिल है हो साब, अन्दा नहीं हो अगर हमें पता चला ना कि तू ने उसे कहीं चुपाया है तो बस इतना समझे लो कि सब के सब बहुत बुरे फ़तो होगे अगर अगर कि वार कि अगर पुछ जिए गाल पुछ पुछ आइपू हो यह सब चोटू से बरामद हो है सिर्ड शाब जी यह वाला मुबाइल मेरा है यह पहला वाला हाँ सर यह मेरा ही फोन है और यह सोहसी का फोन है सर एटियम कार्ड भी मेरा ही है छे के छे रोपी हमारी हरासत में है हम उने जल्दी है कोर्ट में पेश करें पेसे मुझ से टिकट के लिए पैसे लिये और मेरा मोबाइल च्हिन विए इंप नहीं है सर मों ज सब में तिखने में सबसे चोटा था सर आई इदर आई वाकि सब को पहिचानते हो जी से पहला ड्राइवर था मैंने से बस रोखने के लिए कहा था अरे ड्राइवर आप गाड़ी रुकाँ आप यू उतरेंगे तूसरे ने 180 पर गंदे कमेंट्स पास किये थे वो जी रोजर लॉंडिया के टिकेट का क्या रहे है तीसरा इसने 180 पर हमला किया था सर बच्छा चौथे और पाच्वे ने मुझ पर हमला किया था दिले बच्छों इसने लिज़ अकर्ण टेका खुर्ड़ प्राइब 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 बच्छन सुआसी के कंडिशन में मांग इंप्रूवमेंट है, अब वो होश में, उसके वाइटल परामीटर्स निया नॉर्मल में, मेडिकेशन को रिस्पॉंड कर रही है, और थोड़ा बोल भी रही है, उसने सॉलिड फूड की मांग भी की है, पर हम उसे इस कंडिशन में सॉलिड न पर येस, हम सभी उसकी रिकावरी को लेकर बहुत सैटिस्वाइड है, सुहासी, मैं जानती हूँ तुमारे लिए बहुत मुश्किल की घड़ी है, लेकिन प्लीज, मुझे तुमसे कुछ सवाल करने होंगे, वो लो, पकड़े गए मैं, येस, सुहासी, वो पकड़े गए, और लोगों को सजा मिली चाहिए, बिल्कुल मिलेगे, तुम्हें जस्टिस मिलेगा, सुहासी, और हम सब उसी के लिए वर्क कर रहे हैं, और उसके लिए ये कुछ जरूरी सवाल है, इनके जवाब तुम्हें देने होगे, मिसेश गुपता, कुछ परसीजर्स हैं, ये हमार लेकिन आपको समझना होगा मिसेश गुपता, कुछ परसीजर्स हैं, लेकिन हम इस केस को फास्ट्रै करना चाहते हैं, ताकि जल्द से जल्द चार्शीट फाल कर सके, तो आपको क्या लगता है, मैं कुछ और चाहती हूँ, कुछ और कर रही हूँ मैं, आप सिर्फ अपनी कीजिए, समझेया, मुझे मेरा काम सिखाने की कोशिचा बद कीजिए, उसकी कोई ज़रूत निया है, तुम्हें पता है, टॉक्टर बनना मेरा करियर अंबिशन नहीं है, ये मेरी लिए पापको थैंक्स करने का एक जरिया है, यूनो, मेरे एड्यूकेशन के लिए पापा ने अपने खेट तर बेज दिये, मुझे भी लगता है, तुम जरू डॉक्टर बन होगी, मैं तो तुमसे इंस्पिरेशन लेती है, मुझसे? जिस तरह से तुम आइस की प जाए एक तरफ सुहासी मौत से डट कर जूज रही थी, वहीं दूसरी और दिल्ली के लोग गें। सारे भारत वरश के लोग बदलाव के लिए जूज रहे थी, वह सिर्फ कानून नहीं दृष्टिकोन में बदलाव की मांग कर रहे थी, खासकर महिलाओं के प्रती हो रहे जुर्म को लेकर प्रशासन का पुलिस का रवया बदलना चाह रहे थी। हम चाहते हैं कि कानून की रक्षा करने वाले भी हमें इजज़त दें। हमारे प्रती समवेधन शील हों। कोई भी और पुली स्टेशन जाते वक्त अपने आपको डरा हुआ महसूस ना करें। उसकी बात सुनी जाए। उससे न्याय मिले। क्या औरत के रूप में चन्म लेना एक गलती है। मुझे गर्व है अपने औरत होने पर। गलती है उन नजरों की जो औरतों को इज़त नहीं देते। बरसों खामोशी से सबसहती जनता का सहिया मब्दूट चुका था। लोग सडकों पर उता रहे। सवाल पूछने लगे। जवाब बांगने लगे। उन्हें जवाब देने के बजाए प्रशासम ने उन पर लाठियां बरसाने। उन्हें विखेरने के लिए वाटर कैनन्स का इस्तमाल किया गया। पूरे देश ने नजारा टेलिविजन पर देखा और तब हर देशवासी के मन में सवाल उठा। ये पुलिस फोर्स उस रात कहां थी। विरोध प्रदर्शन हिंसक होता जा रहा था। रशासन द्वारा ये वज़ा बताई जा रही थी और कहा गया कि प्रदर्शन कारियों को कुछ स्वार्थी तत्व गुम्रा कर रहे हैं। उन्हें काबू मिलाना जरूरी था। पर इस बार भी भुगत कौन रहा था। बरदाश्ट कौन कर रहा था। चर्चा, बहस, वादविवाद, राय, हर न्यूस चैनल पर जैसे मेला लगा था। हर एक अपना मुद्दा, अपनी साहनुभूती व्यक्त कर रहा था। दिसंबर 2012 ने पूरे देश को जगा दिया। दिसंबर 2012 ने बहुत कुछ बदल दिया। ने बहुत को जगा रहा है। रजी मोगा बढ़ा है। चले? खासकर इस तैकिकाद से जो सच सामने आया है कि सबसे बर्बर और कुर एक माईनर था उस वजे से जुवे नायल याने कि किशोर उम्र में उसकी परीबासा में बदलाव करने उसे कम करने की मांग हर तरफ से उठ रही है हमने इस मुद्दे पे काफी जवर्शा की और हमारी राय में जो इनायल की उम्र कम नहीं की जा सकती हमारा अपना ये तजुर्बा कहता है और इसके साथ जुड़े हुए तमाम रिसर्च और सेटेसिक्स को ध्यान में रखते हुए कानून में बदलाव की कोई आवशक्ता नहीं है ये मानते हैं कि इस अपरादी का आपराद माफी के लायक नहीं है बहुत ही गणासपद है लेकिन फिर भी हम एकसेप्शन को रोल नहीं बना सकते एक अपरादी की वज़े से उम्र कम करने का फैसला नहीं लिया जा सकता हम आरोपी को हत्या हत्या की कोशिश बलातखार और गयरकानूनी साजिश और सबूत मिठाने के अपराद में खसुरवार करार देते हैं ये कमिटी मुझरिम को जुवेनालिल जेस्टिस आक्ट के तहत तीन साल के सजा सुनाती है लोर्म र Давangen फ्राद सेघ्वारा मैं आरे भट्राम स果न में गाही घखतो ह्रेस्टिस्टिस। इस्टिस्टिस्टिस्टिस्ट्या ग्रदीسب लुब्से धिस्ट睡ी मुझर। यहा इसभ नहीं है, यहा इससाफ नहीं है पापा, अगर सब कुछ मेरी पढ़ाई पर चला जाएगा तो घर कैसे चलेगा पापा? तू सिर्फ अपनी पढ़ाई कर सुहसी और किसी चीज के बारे में न सोच न फिकर कर मुझे पूरा विश्वास है कि तू एक दिन डॉक्टर ज़रूर बन जाएगी और तू जिस दिन डॉक्टर बन जाएगी ना तब हमें लगेगा कि यह तकलीफ यह परेशानी कुछ भी नहीं थी और फिर यह तेरे दोनों छोटे भाई भी तो तुछ से बहुत कुछ सीखेंगा पापा आपने मेरे लिए छो सपना देखा है उसे मैं पूरा करके रहूंगी मैं डॉक्टर बन के दिखाऊंगी पापा अब मैं ट्यूशन लेना शुरू करते हूँ अब कुछ जिम्मेधारिया मेरी पी तो होनी चाहिए ना पाप आप आप थक गयोंगे ना अराम कीजिए तु मेरी चिंदा मत कर बिटा तेरी तकलिफ के आगे मेरी थकार कुछ भी नहीं पिर भी पापा आप थोड़ा हराम कीजिए और मैं भी सोचाती हूँ सोचा बिटा क्या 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 एलो क्या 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 क रहे? रिदों रुखे रहे हैं, Sir? Sir, प्लेटर्स रहरेदे करें, Sir! पासिडो पासिडो पासिडो! लगबग नौ महीनी और एक सो तीस सुनवाईयों के बार प्रोसीक्यूशन के असी गवाः और बचावबख्ष के अठारा गवाहों की गवाही के बार आखिराज फैसले का दिन आगे गुनेगारों में से एक मोहन सिंग जेल में खुदखुशी कर चुका है छटे नावालिक अपरादी को जुविनेल पोर्ड में सुधार ग्रेम में तीन साल की सजा दे दिये है अब सुहासी का परिवार और पूरा देश बाकी चार अरोपियों के फैसले का इंतिजार कर रहा है आखिर इस वैशाने अपराद की क्या कज़ा मिलने चाहिए हैं अजीवन कारवास या फांती क्या होना चाहिए इनका फैसले आख की राये हमें बताइए इस नमबर से प्रोस्टिक्यूशन ने बहुती प्रभावपून तरीके से इस केस को अदालत के सामने रखा है इस केस की जांच में दिल्ली पुलिस ने जो भूमी का निभाई उसकी सराना की जानी चाहिए ये कोड अक्यूल रवी कौशिक, गोबिन सिंग, हंसराज मलिक और मनो सिंग को दोशी करार देती है इनके अपराद हैं सेक्षन 3-9-5 डकैती सेक्षन 4-1-2 डकैती द्वारा चुराई गई किसी की संपत्ती को अपने पास रखना सेक्षन 3-0-7 अत्या की कोशिश सेक्षन 3-7-6 सबसेक्षन 2G सामूहिक बलातकार Section 366, किसी भी महिला का, शादी के लिए या शारिरिक संबंद के लिए अपरहन करना या दबाव डालना Section 377, Unnatural Offenses Section 397, डकैती के साथ हत्या करने की कोशिश या गहरी चोट पहुचाना Section 302, Murder Section 201, जुर्म से जुड़े सबूतों को छुपाना या मिटाना Section 120, Subsection B, Criminal Conspiracy कोट इस केस की सेंटेंसिंग कल सुनाएगा शन की बात है, बहुत जगन ने अपराद की आएंगे, मैं इनके लिए फासी चाहूँगा Death Penalty, इससे कम कुछ नहीं हमें समसत में नए कानून बनाए है और मुझे पूरी उम्मीद है कि मानिया जजज इस केस में कड़ी से कड़ी सजा देंगे फासी ये एक बहुत हैवानियत भरा जुर्म था मुझे यकीन है, इसमें सारे अपरादियों को मिर्ट्यू तन मेलेगा नहीं, इस मसले को हमें होलिस्टिकली देखना होगा जो भी उस लड़की के साथ में हुआ, वो हैवानियत से कम नहीं था वो नहीं होना चाहिए था इस केस ने पुरे देश की तरह हमें भी इलागर रख दिया लेकिन इस रिपोर्ड में हम लेक पेनल्टी की सिफारिश नहीं कर सकते हमें रेप से जुड़े कानून को सक्स बनाना होगा और उसके लिए हमने काफी प्रोविजिन भी किया है हमें मानना होगा कि बहुत हद तक प्रसाशन भी दूशी है किसी भी तरह के sexual offenses से चाहे वो harassment हो या छेर चाड़ हो या फिर stalking और even voyeurism या acid attack हमें उनसे सक्ती से निपटना होगा हर स्तर पर हर अत्याचार पर कठोर भूमी का लेनी होगी पुलिस के साथ साथ इन जुर्मों को जानने वाले आम नागरिकों को चाहिए कि ऐसे मामलों में case register करवाएं साथ ही पुलिस को कानून और सिर्फ कानून के प्रती उत्तरदाई होना चाहिए जिन हाथों को कानून की रक्षा करना है वे हाथ निताओं के हाथों के कटपुत्ली नहीं हो सकते हर बदलाओं सबसे पहले शुरू होना चाहिए उपरी स्तर पे वहां तब्दिली होगी तो उसका असर नीचे तक दिखाए देगा यानि के हमारे राजनेताओं को हमारे कानून बनाने वालों को अपनी सिस्टम में बदलाव लाना हो राजनीती के अपरादी करन को रोकने के लिए बदलाव लाना बहुत जरूरी हो गया है हम इस वैसले से खुश हैं बस यही उमीद करते हैं कि उन सब को कड़ी से कड़ी सजा मिले हमारी बच्ची ने जो दर्जा है वो उलोग इंसान के लाने के लाइक ही नहीं है बच्ची नहीं है बच्ची को इस देश का टॉप मेडिकल टीटमेंट मिलना चाहिए वो तो मिल रहा है सर डॉक्टर मेरा स्वहासी को आप ले जाएंगे सिंगापूर हर मिनट किमती है बच्ची को आप ले जाएंगे स्वहासी को आप ले जाएंगे स्वहासी नहीं है छॉक्टर मेरा स्वहासी को आप ले जाया डे जाएंगे सिंग्टर युक्टर मेरा सर्वहासी को और विलना चाही जारीित झाल झाल सुहासी ने अपनी आखरी सास ले सुहासी ने जाल ये केस एक असाहय लड़की पर छे लोगों द्वारा अंजाम दिये गए एक बहुत ही जगन अपराफ का है इस अपराफ की गंभीरता अपराधियों के विक्रित और भ्यानक बरताओं से और बढ़ जाती है जिस अमानवी तरीके से इससे अंजाम दिया गया है इससे ये केस रेरेस्ट और प्रेयर केटेगरी में शामिल होता है कोर्ट इस बात से आखें नहीं मून सकती कि ऐसे जुर्म करने वालों को एक स्ट्रॉंग मैसेज देने की ज़रूरत है ये कोर्ट इस केस के अपरादी मनोस सेंग, रभी कौशिक, हंसराज मलिक और गोविन सेंग को हासी की सजा सुनाती है To be hanged till death इस हाथसे को लगभग तेड़ साल हो जो जो आप इंटरनेट में जाके देखें, ये हाथसे रुके नहीं हमने सुहासी की मौत पर चोक मना हैं मौमबतियां भी जलाएं, साइलेंट प्रोटेस मार्चिस भी निकालें पर क्या ये काफी था? क्या वाकई नहीं? ये काफी है? आप खुद ही सोची, क्या हम बदलें? क्या हमने अपने आसपास के लोगों को बदलने की कोई भी कोशिश की है? एक औरत होने के नाते और इस देश की नागरिक होने के नाते मैं चाहती हूँ कि औरतों के प्रती हमारा नजरिया पत्री हमें कसम खानी होगी कि जब तक ये नजरिया, ये मानसिक्ता बदल नहीं जाती है तक तक हम चुप नहीं रहे हैं हमारे देश का इतिहास सैकड़ों वर्षों से, सदियों से ये बार-बार दस्तक देता आ रहा है कि दकिया नूसी और पिछडी हुई फुरुष परधान प्रताएं हमारे समाज के लिए धातक साबित होगी मशूर और सम्मान्य अमेरिकन विमन अक्टिविस्ट ग्लोरिया स्टेनेम ने कहा था कि हमने अपनी बेटियों को तो बेटों की तरह से बढ़ा करना शुरू किया है लेकिन बहुत कम लोगों में ऐसी बहादुरी है जो अपने बेटों को बेटियों की तरह बढ़ा करे जरूरी है कि बेटे भी उतने ही सम्मेदन चील हों जितने की बेटियां जब ये बदलाव आएगा तभी बदलेगा बहुत कुछ हमारे देश में आपसे फिर मलाकात होगी Crime Patrol दस्तक में एक और नए केस के साथ है तब तक अपना खयाल रखें, सुरक्षित रहें और याद रखें सबसे पहले बदलाव की जरूरत है हमारी सोच में, हमारे ध्रिश्टिकोन में जै